हलो दोस्तों, वेलकम टू यूनिक आउनलाइन गुरू चैनल जैसा कि पिछली क्लास में हमने सीखा था कि ग्रूप क्या होता है हमने बदाया थाथ ग्रूप एक कलेक्शन होता है जिसमें हम लेजर को डालते हैं तो आज हम लोग सीखेंगे कि लेजर क्या होता है और कैसे काम करता है देखें दोस्तों, टैली में सबसे जरूरी जो चीज होती है वो होती है जर्नल इंट्री और जर्नल इंट्री बिना लेजर के नहीं बन पाती है तो जर्नल इंट्री करने से पहले हमें लेजर की जरूरत होती है और हम वो लेजर बनाते हैं जो आपके समय की जर्नल इंट्री से रिलेटेड होते हैं ठीक है और उन लेजरों को उनसे समबंधित रिलेटेड ग्रूप में हम लोग create करते हैं ठीक है अब हम लोग देखते हैं कि टैली में लेजर को कैसे बनाते हैं ठीक है और टैली में सबसे पहले। दो Leger पहले से बने होते हैं, जो होता है…ए produces Profits & Awards का और एक होता है Cash का तो आपको यह दो Leger नहीं बनाने होते हैं. ठीक है? तो Leger बनाने कलिए हमें क्या करना है? Gateway of Tally में जाना है, जैसा कि आप जोक देख सकते हैं, हमारा interface open है Gateway of Tally का gateway of tally के बाद आप accounts info में आएंगे accounts info में आके आप इंटर करेंगे उसके बाद देखिए group के नीचे आपको laser दिख रहा होगा जैसे हम laser पे इंटर करेंगे यहाँ पे भी आपको 3 option दिख रहे होगा create, display, alter ठीक है तो display का हमने जैसे पिछली क्रास में बताया था कि जो पहले से ही बने हुए है उनको देखना जैसे हम display पे क्लिक करेंगे देखिए cash और profit loss पहले से बना हुआ है ठीक है आईए हमने आपको बताया था कि कुछ group होते हैं जो कि बहुत जरूरी होते हैं ठीक है मान लेजे हम बना देते हैं हमें commission प्राप्ट हुआ है ठीक है हमारी company को commission प्राप्ट हुआ है तो हम एक ledger बनाएंगे commission ठीक जैसे ही आप inter करेंगे group पे आएंगे तो पूछेगा कि commission आपका किस group के तहर जाएगा हमने क्या बताया दोस्तों कि commission हमें रखेंगे indirect income में जैसे ही आप indirect income में रखेंगे तो नीचे दो option और आएगा inventory value और affected इसको no कर देंगे और types of leisure no कर देंगे mailing detail commission की कुछ नहीं होगी ठीक है और नीचे आएंगे यहाँ पे opening balance पूछेगा opening balance पूछेगा कि आपको कितना commission मिला है तो हमने कहाँ 2000 रुप है इसको inter करने के बाद debit credit यहाँ पे नहीं टालेंगे वो अपने से debit credit ले लेता है ठीक है inter करेंगे और accept करा लेंगे जैसे ही आप वो accept कराएंगे तो फिर से laser creation का display open हो जाएगा फिर आपको और फी laser बनाने होंगे तो वो बनाएंगे जैसे कि मान लीजिये हमने salary दी ठीक है तो एक laser बनाएंगे salary उसके बाद जैसे inter करेंगे तो देखिए हमने इससे पहले commission प्राप्त किया था दोस्तों तो उसको हमने indirect income में रखता था अब हमने salary दी है तो जब salary दी है तो यह हमारा expense होगा खर्च होगा तो इसको हम लोकेस में रखेंगे indirect expenses में जैसे ही इंटर करेंगे इंटर करेंगे इंटर तो इसमें भी salary का mailing address नहीं होगा इंटर कर देंगे और जितनी salary हमने दी है उसको यहाँ पे opening balance देखिए दोस्तों expense हमने capital कीड़ेंगे दोस्तों capital account में देखिए जैसे हम वहाँ press करेंगे c A तो आ जाएगा capital और cash ठीक है जैसे capital कीड़ेंगे दोस्तों capital account में जैसे ही हम जाएगे press करेंगे c A तो आपका जितना option है और जिसमें c अजगा और a वही option सिर्फ आएका ठीक है तो ले लेंगे capital account और inventory value होगी है और यहाँ पर देखिए name, mailing address यह वो detail है जो आपके company की है इसको इंटर कर देंगे और जितना capital हमने लगाया है उसकी इंटरी कर देंगे और इंटर कर देंगे इसीर परकार दोस्तों हमें कुछ ledger बनाने होते हैं जो कि general entry में करनी होती है ठीक है बाकि आप लोग channel देखते रहिए वीडियो को like करिए और चैनल को subscribe करिए कोई भी problem हो, कोई भी आपको query हो तो हमारे whatsapp number पर query दीती है और हमारे telegram channel join करिए आगे के class में हम लोग पढ़हेंगे general entry ठीक है और basic of accounts पढ़हेंगे ठीक है आज के लिए इतना ही thank you very much